So hello guys, welcome back to another video. दोस्तों ये है मेरे पास OnePlus Nord और OnePlus Nord में दोस्तों आपको पता है oxygen OS 12.1 आपको जो है देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन दोस्तों oxygen OS 12 beta के बाद यहाँ पे ये पहला update है जो मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आखिर इस वाले update में आप लोग को क्या क्या यहाँ पे बग्स फिक्सेस होते हैं और वहीं पे आप लोग को क्या क्या यहाँ पे नया जो फीचर्स है वो आपको देखने के लिए मिलता है। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गंवाए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं इसी के बारे में। इस update को करने के लिए दोस्तों आप लोग को अपने अबाउट फोन में जाना है, वहीं पे आपको update चेक करना है। अगर वहां पे आया होगा तो आप सिंपली ऐसे करके update कर सकते हैं, अगर नहीं आया हो तो लिंक के डिस्क्रिप्शन में जाइए, मैंने वहां पे इस फाइल का आप लोग को लिंक दे दिया है, वहां से आप डाउनलोड कीजिए। डाउनलोडिंग करने के बाद आप लोग को क्या करना है, आप लोग को अपने सेटिंग में चलना है। सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे नीचे में अबाउट फोन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करेंगे, फिर आपको अप टू डेट पे आपको क्लिक करना है और वहीं पे आप लोग देखेंगे कि ऊपर में आप लोग को थ्री डॉट दिखता है, इस पर आप लोग को क्लिक करके लोकल अपग्रेड वाला पे क्लिक करता है। आपने जो भी लिंक के डिस्क्रिप्शन में आप फाइल जो है डाउनलोड करेंगे वो आप लोग को इंटरनल में आ जाएगा और वहां पे आने के बाद सिंपली आप लोग को उसको सेलेक्ट करना है और इंस्टॉल नाउ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो वो जो है सिंपली से यहाँ पे इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा, जैसा कि मैंने यहाँ पे इंस्टॉल किया था आप लोग को बताने के लिए। सो दोस्तों देखेंगे कि यहाँ पे जो है हमारे फ़ोन में मैनुअली आया है, तो मैं इसको update पे क्लिक करूँगा तो सबसे पहले यहाँ पे डाउनलोड ही होगा। इस वाले update में आप देखेंगे कि सिस्टम में जो भी यहाँ पे साउंड से प्रॉब्लम था उसको इस update में यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है और जो भी अननोन इशू था उसको इस update में यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। हालांकि open beta 1 में यहाँ पे कोई भी हमको जो है बग देखने के लिए नहीं मिला है और सिस्टम एकदम से स्मूथ चल रहा है। चाहे अगर आप पबजी का बात करें, चाहे वो BGMI हो, चाहे वो फ्री फायर हो, कोई भी यहाँ पे गेम जो है बहुत ही अच्छा यहाँ पे काम कर रहा है। सो दोस्तों इसको update करने के लिए सिंपली आप लोग को अबाउट फोन में जाना है। अगर वहाँ पे नहीं आया हुआ है update तो आप लोग को लिंक के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे मैंने फाइल का लिंक दे दिया है, वहाँ से आप जाकर सिंपली आप लोकल अपग्रेड में जाएंगे, वहाँ से इसको आप update कर लेंगे। यहाँ पे दोस्तों देखेंगे कि हमारा जो सिस्टम है वो यहाँ पे update हो चुका है। आप भी इसी तरीका से update कर लीजिए। मिलते हैं किसी।